Hello friends, welcome to Sohail tutorials English hub. I am Farida Sohail और आज मैं हाजिर हूँ और एक poem के साथ, the bangle seller, which was written by Sarojini Naidu. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही कलरफुल poem है क्योंकि इस poem में एक औरत की जर्नी को दिखाया गया है। जब वो छोटी रहती है तब, जब वो जवान होती है, फिर जब उसकी शादी होती है और उसके शादी होने के बाद उसकी चूड़ियों का कलर कैसे चेंज होता है, ये थ्रू आउट उसकी जर्नी को दिखाया गया है। तो इस poem में बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोगों को अगर मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूँ इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। The bangle sellers was written by Sarojini Naidu. Sarojini Naidu का जन्म 13 फेब 1879 में हैदराबाद में हुआ था और इनकी मृत्यु 2 मार्च 1949 लखनऊ में हुई थी। शादी से पहले इनका नाम सरोजिनी चट्टोपाध्याय था और शादी के बाद Sarojini Naidu, नायडू इनके हस्बैंड का टाइटल था। इसके पीछे एक इंटरेस्टिंग स्टोरी ये भी है कि Sarojini Naidu की जो शादी हुई थी वो इंटर कास्ट मैरिज थी। हम इमेजिन कर सकते हैं कि आज से 100 साल पहले Sarojini Naidu ने इंटर कास्ट मैरिज की थी। आज के ही इस दौर में इंटर कास्ट मैरिज करना कितना मुश्किल है, लोग अगेंस्ट हो जाते, सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती है। लेकिन एक अच्छी बात ये थी उनमें कि उनके पूरे फैमिली मेम्बर्स ने, उनके पेरेंट्स ने इनका पूरा साथ दिया था। Sarojini Naidu को नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है क्योंकि इनकी आवाज़ काफ़ी मधुर थी। इनकी पोएम्स को जब आप पढ़ेंगे तो आपको पूरा कलरफुल म्यूज़िक के साथ आप इस पोएम्स को पढ़ सकते हैं, बिल्कुल एक गीत की तरह गा सकते हैं। तो इनकी पोइट्री भी काफ़ी मधुर थी। तो महात्मा गांधी ने इनका नाम नाइटिंगेल ऑफ इंडिया रखा था। She was also the first female president of Indian National Congress. वो इंडियन नेशनल कांग्रेस की सबसे पहली महिला थी जो प्रेसिडेंट बनी थी। और उसके बाद she was also appointed as the governor of the United Provinces. वो पहली फीमेल थी जो यूनाइटेड प्रोविंसेस की गवर्नर बनी थी। यूनाइटेड प्रोविंसेस यानी आज के डेट में इसका नाम उत्तर प्रदेश है। Sarojini Naidu ने इंडियन नेशनल मूवमेंट में भी महात्मा गांधी के साथ बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। ठीक है, तो चलते हैं हम इनके poem की तरफ, the bangle sellers. This poem is a celebration of female life. It represents the stages of a woman's life in their cultural rituals they are closely linked to.
देखते हैं हम अपना first stanza. Bangle sellers are we who bear a shining loads to the temple fair, who will buy these delicate bright rainbow tinted circles of light, lustrous tokens of radiant lives for happy daughters and happy wives. तो पहले हम इसकी राइमिंग स्कीम को देखते हैं। फर्स्ट लाइन का लास्ट वर्ड देखिए बेर, सेकेंड लाइन में लास्ट वर्ड फेयर, इसे हम ए समझ लेते हैं। तो फर्स्ट टू लाइन्स क्या होगा, ए ए, इसका राइमिंग स्कीम है। थर्ड लाइन का लास्ट वर्ड है ब्राइट, फोर्थ लाइन लाइट, ये दोनों राइम हो रहे हैं तो इसे हम बी और बी समझ लेते हैं। तो ए ए बी बी हो गया यहाँ पर। देन लास्ट टू लाइंस में लाइफ्स एंड वाइफ्स, ये दोनों राइम हो रहे हैं तो इसे हम सी समझ लेते हैं। तो इसका पूरा राइमिंग स्कीम क्या बना, A A B B and C C. यही राइमिंग स्कीम पूरे पोएम में फॉलो हुई है। तो अब देखते हैं इसके समरी को। Bangle sellers are we who bear a shining loads to the temple fair. यहाँ पर जो bangle sellers होते हैं, जो चूड़ी बेचने वाला, वो कह रहा है कि हम चूड़ी बेचने वाले हैं और हम चमकती हुई चूड़ियों का बोझ लेकर आए हैं बेचने के लिए टेम्पल फेयर में, यानी मंदिर के मेले में। Who will buy this delicate bright rainbow tinted circles of light, कौन इन चूड़ियों को खरीदेगा। कैसी चूड़ियाँ? डेलिकेट, जो बहुत नाजुक होती हैं। चूड़ियाँ हम लोग जानते हैं ज़रा सा अगर कहीं पे हल्की सी भी चोट लग जाए तो वो टूट जाती हैं। तो कौन इन चूड़ियों को ख़रीदेगा जो बहुत डेलिकेट हैं, ब्राइट है, चमकीले हैं और इंद्रधनुष के रंगों से भरी हुई है, यानी काफ़ी कलर्स की चूड़ियाँ हैं। जिस जिस तरीके से रेनबो में काफ़ी कलर्स होते हैं उसी तरीके से चूड़ियों में भी काफ़ी कलर्स है, यानी रंग बिरंग की चूड़ियाँ हम लेकर के आए हैं जो काफ़ी कलरफुल है और ब्राइट है। तो the bangle seller, ये bangle seller पूछ रहा है कि कौन इन चूड़ियों को ख़रीदेगा। Lustrous tokens of radiant life, यहाँ पे देखिए लस्चरस का मतलब होता है लुभाने वाला। अब जिस तरीके से एक छोटा बच्चा अगर खिलौने की दुकान में जाए या मिठाइयों की दुकान में अगर जाता तो उसे वो चीज़ें लुभाने लगती हैं, वो मचलने लगता है खिलौना ख़रीदने के लिए, तो उसे हम लस्चरस कहते हैं, जो चीज़ें हमें लुभाती हैं। और टोकन्स का मतलब होता है निशानी, रेडिएंट का मतलब होता है खुशनुमा ज़िंदगी। तो ये चूड़ियाँ किन लोगों के लिए हैं? जो ये लुभाने वाली चूड़ियाँ हैं, निशानी खुशनुमा ज़िंदगी की। जाहिर सी बात है जो लड़की अगर खुश होगी, जो औरत खुश होगी तो वो अपने आप को सजाएगी, उनके हाथों में चूड़ियाँ होंगी, भरी चूड़ियाँ होंगी। और जो उदास होंगी तो वो अपने वो चूड़ियाँ पहनना भी पसंद नहीं करेंगी। तो ये टोकन है, यानी ये निशानी है खुशनुमा ज़िंदगी की। For happy daughters and happy wives, किन लोगों के लिए? जो लड़कियाँ खुश हैं और जो जिनकी वाइफ्स, वाइफ्स का मतलब बीवी, जो खुश हैं, उन लोगों के लिए ये निशानी है। तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट स्टैंजा कंप्लीट होता है। अब हम देखते हैं सेकेंड स्टैंजा को। सेकेंड स्टैंजा में यूथफुल स्टेज को बताया गया, यानी जब लड़कियां अपने टीनेज में पहुंचती हैं, जब वो जवान होती हैं, तो उनकी चूड़ियों का कलर कैसे चेंज होता है, तब वो किस टाइप की चूड़ियाँ पसंद करती हैं, वो हम देखते हैं इसमें। Some are meet for, some are meet for a maiden's wrist, silver and blue as the mountain mist. Some are flushed like the buds that dream on the tranquil brow of a woodland stream. Some are aglow with the bloom that cleaves to the limpid glory of newborn leaves. Some are meet for a maiden's wrist. यहाँ पे मेडन का मतलब होता है कुंवारी लड़कियाँ, रिस्ट यानी कलाई। तो कुछ चूड़ियाँ कुंवारी लड़कियों के लिए उनकी कलाई पे सजाने के लिए। कैसी चूड़ियाँ वो पसंद करती हैं? सिल्वर एंड ब्लू कलर की चूड़ियाँ। अभी सिल्वर और ब्लू कलर को कंपेयर किया गया है माउंटेन मिस्ट से। माउंटेन यानी जब ठंडी के मौसम में हम देखते हैं कि पहाड़ों के ऊपर कोहरा छाया रहता है, जो कि बहुत फ्रेश होता है। It symbolises freshness, beauty of young maidens. यानी जो अब लड़कियां यूथ में, यूथ होती हैं, टीन एज में पहुंचती हैं, तो काफ़ी फ्रेश होती हैं, खूबसूरत दिखती हैं। तो वो किस तरीके की चूड़ियाँ पसंद करती हैं? सिल्वर और ब्लू कलर की चूड़ियों को पसंद करती हैं। Some are flush like the birds that dream on the tranquil brow of a woodland stream. यहाँ पर कुछ चूड़ियाँ कैसी हैं? बिल्कुल कलियों की तरह, फूल की जो कली होती है, जो बर्ड्स दैट ड्रीम का मतलब वो कलियाँ इंतज़ार करती हैं खिलने का, ताकि वो अपनी ज़िंदगी देख सके, खिलने के बाद बाहर की ज़िंदगी कैसी है वो देख सके। एक सपना लेके रहती हैं वो कलियाँ। तो इन कलियों को कंपेयर किया गया है विथ मेडन्स रिस्ट, मेडन यानी इन टीनेज लड़कियों के साथ। On the tranquil brow of a woodland stream, woodland का मतलब होता है फॉरेस्ट। तो जिस तरीके से, और ट्रैंक्विल का मतलब होता है क्वाइट, शांत। तो जिस तरीके से एक जंगल में, घने जंगल में एक नदी, स्ट्रीम यानी यहाँ पर पानी, नदी की धारा, तो जिस तरीके से घने जंगल में एक नदी बह रही होती है बिल्कुल शांति से, और some are aglow with the bloom that cleaves to the limpid glory of newborn leaves. और कुछ चूड़ियाँ कैसी होती हैं? क्लीव्स का मतलब होता है डिवाइड होना, यानी जो कलियाँ जब अलग होकर के एक फूल की, फूल बनती हैं, तैयार होती हैं फूल की तरह, इसी तरीके से चूड़ियाँ भी जो है काफ़ी क्लियर है, लिम्पिड यानी क्लियर, ग्लोरी यानी शोभा देने वाली चूड़ियाँ बिल्कुल किस तरीके से है, न्यू बॉर्न लीव्स की तरह। जैसे एक पत्ता आपने देखा होगा, जब एक नया पत्ता उगता है तो वो कितना क्लियर होता है, कितना सॉफ्ट होता है, उसका कलर भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो उस जिस यहाँ पे कंपैरिजन हुआ बर्ड्स का विथ मेड, मेडन से, लड़कियों से, यूथफुल, जो यूथफुल स्टेज में है, यानी जिस तरीके से कलियां इंतज़ार करती हैं खिलने का, इसी तरीके से जो ये यूथ होती हैं, लड़कियां होती हैं, ये भी इंतज़ार करती हैं कि उनकी शादी कब हो और उनकी ज़िंदगी कितनी खुशनुमा रहे, अपने फ्यूचर को लेकर जो सपने वो सजाती हैं, तो उससे कंपैरिजन हुआ है। तो उन लोगों को किस तरीके की चूड़ियाँ पसंद है, सिल्वर एंड ब्लू कलर की। तो ये वाला हमारा सेकंड स्टैंजा का समरी है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट स्टैंजा को।
अब थर्ड स्टैंजा में बात हो रही है मैरिड वीमेन की, शादीशुदा लड़कियों की। Some are like fields of sunlit corn meet for a bride on her bridal morn. यानी कुछ चूड़ियों का कलर कैसा होता है? सनलिट कॉर्न, यानी आपने देखा होगा मक्के का खेत, वो कैसा रहता है? गोल्डन कलर में रहता है, और जब उस पर सूरज की रोशनी पड़ती है तो वो और भी चमकने लगती है और भी गोल्डन कलर हो जाती है। तो कुछ चूड़ियों की जो, कुछ चूड़ियों का जो कलर है वो मक्के की खेत की तरह है, मतलब गोल्डन कलर की चूड़ियों की बात हो रही है यहाँ पर, यानी पीले रंग, पीले रंग की चूड़ियाँ। Meet for a bride on her bridal morn, और ये चूड़ियाँ किसके लिए हैं? उस दुल्हन के लिए, दुल्हन के लिए और दुल्हन की पहली सुबह के लिए। यहाँ पे मॉर्न का मतलब होता है मॉर्निंग। तो जो शादीशुदा लड़की होती है, जिसकी शादी हो रही होती है, उसे कैसी चूड़ियाँ अच्छी लगती हैं? पीले कलर की चूड़ियाँ। Some like the flame of her marriage fire, और कुछ चूड़ियाँ कैसी हैं, इसे कंपेयर किया गया मैरिज फायर के साथ, यानी जब आपने देखा होगा शादी में जो अग्नि जलाई जाती है जिसके इर्द गिर्द दूल्हा दुल्हन फेरे लेते हैं, तो उस अग्नि का कलर कैसा होता है? नीचे से येलो और ऊपर से हल्का रेडिश कलर होता है। तो चूड़ियों का जो कलर है वो भी गोल्डन और हल्की रेडिश कलर में है। और rich with the hue of her heart's desire, यहाँ पे ह्यू का मतलब होता है कलर। जिस तरीके से एक लड़की को, या जो शादीशुदा लड़की जिसकी शादी हो रही होती है, उसको काफ़ी अरमान होते हैं उसके दिल में, तो काफ़ी चीज़ों को लेके वो सोचती है, अपनी ज़िंदगी को काफ़ी कलरफुल नज़र से देखती है। इसी तरीके से ये जो चूड़ियाँ हैं उन्हीं के लिए, कौन सी कलर की चूड़ियाँ? पीले रंग की चूड़ियाँ। Tinkling luminous tender and clear like her bridal laughter and bridal tear. Tinkling का मतलब होता है चूड़ियों की जो आवाज़ होती है, खनखनाने की आवाज़। ल्यूमिनस यानी स्पार्कलिंग, चमकने वाली, और टेंडर यानी डेलिकेट। तो ये चूड़ियाँ कैसी हैं? बिल्कुल टिंकलिंग यानी स्मॉल बेल साउंड जिसे हम कह सकते हैं, जब छोटे छोटे बेल्स जो होते हैं उसकी आवाज़ आती है, कैसी आती है? खनखनाने की आवाज़। तो ये खनखनाती और चमकती हुई चूड़ियाँ जो काफ़ी क्लियर भी हैं, ये किन के लिए? Like her bridal laughter and bridal tear, यानी दुल्हन की हंसी और दुल्हन की आंसुओं से इसे कंपेयर किया गया है। अब हम जानते हैं कि जब एक लड़की की शादी होती है तो वो खुश भी होती है और वो दुखी भी होती है। खुश इसलिए कि वो अपने एक नई ज़िंदगी में जाने वाली है, अलग अपने सपने देख रही होती है, तो अपने ज़िंदगी को लेकर काफ़ी एक्साइटेड होती है। और रोती इसलिए है क्योंकि वो अपने अपनों को छोड़ के जा रही होती है। इसलिए इन चूड़ियों को कंपेयर किया गया with bridal laughter and bridal tear.
तो चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टैंजा की तरफ। Some are purple and gold flecked grey, for she who has journeyed through life midway, whose hands have cherished, whose love has blessed, and cradled fair sons on her faithful breast, and serves her household in fruitful pride, and worships the God at her husband's side. अब इस स्टैंजा में बात हो रही है उस वुमेन की जो अपनी ज़िंदगी का आधा जर्नी जिसने कंप्लीट कर लिया है, यानी जी, उस औरत ने जो अपने बाल बच्चों को बड़ा करके पाल पोस के बड़ा किया और अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को जिसने बड़े अच्छे से संभाला, तो उस औरत की बात हो रही है। तो देखते हैं some are purple and gold flecked grey, कुछ चूड़ियों का कलर कैसा है। अब बात हो रही है पर्पल एंड गोल्ड फ्लेक्ड का मतलब होता है कि ग्रे कलर की चूड़ियों में गोल्डन कलर का स्पार्कल होना। For she who has journey through life midway, और ये पर्पल और ग्रे कलर की चूड़ियाँ उन औरतों के लिए है जिसने अपने ज़िंदगी का आधा से ज़्यादा सफ़र तय कर लिया हो। Whose hands have cherished, whose love has blessed. Cherish का मतलब होता है वेलकम करना, जिसने अपने हाथों से अपने बच्चों को पाल पोस के बड़ा किया। Whose love has blessed, blessed का मतलब होता है पवित्र, जिसने अपने रिश्ते को पवित्रता के साथ संभाल के रखा। And cradle fair sons on her faithful breast, यहाँ पे क्रेडल का मतलब होता है ब्रॉट अप, यानी बच्चों को पालना पोसना। तो अपने हाथों से अपने बाल बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी संभाली हो, बाल बच्चों को बड़ा किया हो। और फेथफुल ब्रेस्ट यानी जो लॉयल रही हो, यानी कि जो ईमानदार वाइफ रही हो, प्योर रही हो, तो ये चूड़ियाँ उन औरतों के लिए है। And serves her household in fruitful pride. Fruitful का मतलब होता है इज्जत बचा के रखना, यानी जिसने अपने घर को संभाल के रखा हो, उसकी इज्जत को बनाए रखा हो। And worships the gods at her husband side,
और अपने हस्बैंड के साथ खड़ी होकर भगवान की पूजा करती हो। यानी ये चूड़ियाँ पर्पल और ग्रे कलर की चूड़ियाँ उन औरतों के लिए है जिसने अपनी ज़िंदगी का आधा से ज़्यादा हिस्सा तय कर दिया हो, जिसने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ काफ़ी अच्छे से संभाली हो और जो अपने हस्बैंड के प्रति लॉयल रही हो, ईमानदार रही हो, जिसने अपने बाल बच्चों को पाल पोस के बड़ा किया और अपने घर की इज्जत को बनाए रखा।
और अपने हस्बैंड के हर सुख और दुख में उसकी हमेशा भागीदार बनी रही हो, साथ दिया हो। ठीक है, तो ये है जर्नी ऑफ वुमेन। इसे चूड़ियों के द्वारा दिखाया गया है कि हर एक स्टेज में, अलग-अलग स्टेजेस में चूड़ियों का कलर कैसे चेंज होता है। अब हम इस पोएम के लिटरेरी डिवाइसेस यानी poetic devices या फिर इसे आप figures of speech भी कह सकते हैं, ये हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ पे figures of speech का यूज़ हुआ है। वैसे तो ये पूरा poem it is a full of imageries और फुल ऑफ poetic devices. तो देखते हैं फर्स्ट वन, अम, यहाँ पे देखिए स्टैंजा स्टैंडा टू में सेकेंड लाइन में silver and blue as mountains mist. यहाँ पे देखिए माउंटेन मिस्ट को कंपेयर किया गया चूड़ियों के कलर से, सिल्वर एंड ब्लू कलर की चूड़ियाँ, इसे कंपेयर किया गया विथ माउंटेन मिस्ट। और बीच में वर्ड क्या है इसमें, एज। जब हम एज लगा के किसी चीज़ को कंपेयर करते हैं तो उसे हम सिमिली कहते हैं। अब थर्ड लाइन देखिए, some are flushed like the birds that dream. और यहाँ पे देखिए फिर से लाइक लगा के कंपेयर हुआ है। कुछ चूड़ियों को, चूड़ियों के कलर को कैसे कंपेयर किया गया, विद बर्ड्स यानी कलियों के साथ। और यहाँ पे जो वर्ड यूज़ हुआ है कंपेयर करने के लिए वो है लाइक, तो ये भी एक सिमिली हुआ। देन स्टैंजा थ्री के फर्स्ट लाइन में हम देखते हैं some are like fields of sunlight corn, यानी कुछ चूड़ियों का कलर बिल्कुल मक्के की खेत जो होती है, जो बिल्कुल पीले रंग की होती है, उस पर जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो और भी ज़्यादा गोल्डन कलर हो जाता है, यानी पीले रंग की चूड़ियों को कंपेयर किया गया है विथ सनलाइट कॉर्न के साथ। यहाँ पर भी जो वर्ड देखिए कंपैरिजन के लिए यूज़ हुआ वो है लाइक, तो ये भी एक सिमिली है। नेक्स्ट फिफ्थ लाइन में tinkling luminous tender and clear like a bridal laughter and bridal tear, यहाँ पर भी फिर लाइक लगा के कंपैरिजन हुआ है चूड़ियों का दुल्हन की हंसी और उसके आंसुओं से। ठीक है, तो ये इस पोएम का सिमिली है। So what is simile? Simile is a figure of speech where one thing is directly compare to another using prepositions. कौन से प्रीपोजिशंस? एज और लाइक। ठीक है, अब हम देखते हैं the next figures of speech. Next क्या है, स्टैंडा वन का देखिए fourth line, rainbow tinted circles of light. यहाँ पर जो कंपैरिजन हुआ है वो क्या है, comparison of two different things which are inter related indirectly. यानी यहाँ पे जो चूड़ियों को कंपेयर किया गया इंद्रधनुष के रंगों से, तो it is a direct comparison. जब हम एज और लाइक लगा के कंपेयर करते हैं तो वो सिमिली हुआ, और जब हम डायरेक्ट कंपेयर करते हैं टू क्वालिटीज़ को तो उसे हम मेटाफर कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं स्टैंडा थ्री के फोर्थ लाइन को, और rich with the hue of his heart's desire. यहाँ पे देखिए ह्यू में एच की एच आवाज़ है, हिज में भी एच की साउंड है, हार्ट्स में एच की साउंड है, तो ये कंसोनेंट साउंड रिपीट हो रही है। और स्टैंड इसी स्टैंडा टू के फर्स्ट लाइन में some are meet of maiden's wrist, यहाँ पर मीट और मेडन दोनों में एम की साउंड है, यानी कंसोनेंट साउंड है। अगेन सेकेंड लाइन में माउंटेन मिस्ट में एम और एम, ये भी कंसोनेंट साउंड यहाँ पर रिपीट हुआ है। स्टैंडा फोर में her husbands and her household, यहाँ पर हर में एच, हस्बैंड में फिर से एच है, हर एंड हाउस होल्ड दोनों में एच की साउंड है, यानी कंसोनेंट साउंड यहाँ पे रिपीट हुए हैं। So when consonant sound is repeated in the neighbouring words उसे हम एलिट्रेशन कहते हैं। ठीक है, repeated words beginning with the same sound उसे हम एलिट्रेशन कहते हैं। ये हमारा थर्ड figures of speech है इस फॉर्म का।
अब हम देखते हैं स्टैंजा वन के फोर्थ लाइन को, rainbow tinted circles of light. ये लाइन इन्वर्टेड कॉमा में क्लोज्ड है। किसी किसी टेक्स्ट बुक में इन्वर्टेड कॉमा दिया हुआ है, किसी किसी में नहीं दिया, तो जिसमें दिया है वो भी सुन ले और जिस, जिसमें नहीं है वो भी इसको जान लें। रेनबो से पहले जो इन्वर्टेड कॉमा है वो रिवर्स है, उल्टा इन्वर्टेड कॉमा है, और क्वेश्चन मार्क के बाद, लाइट के बाद जो क्वेश्चन मार्क है उसके ऊपर जो इन्वर्टेड कॉमा है ये सीधा है, यानी इट्स एन इन्वर्स सिंटैक्स। तो उसे हम हाइपरबेटॉन कहते हैं, H Y P E R B A T O N, it's an hyperbaton. ये भी एक figure of speech है जहाँ पे एक लाइन इन्वर्टेड कॉमा में क्लोज होती है, वो भी रिवर्स सिंटैक्स में, ठीक है। It is a rhetorical device. तो ये हमारा एक और figure of speech है। And now this poem is full of visual imageries. तो यहाँ पर इमेजरीज काफ़ी यूज़ हुए हैं, जैसे कि the bangle seller, आप इमेजिन कर सकते हैं एक चूड़ी बेचने वाले, अ, चूड़ी बेचने वाला, देन देयर प्रोडक्ट्स, उसके सामान और जो ख़रीदार हैं, ठीक है। So the bangle sellers, their products and their purchases, they are an example of visual imageries. ये भी एक figure of speech है। नेक्स्ट वन, स्टैंजा वन का लाइन देखिए, for happy daughters and happy wives. इस लाइन में हैप्पी वर्ड दो बार रिपीट हुआ है। इसी तरीके से थर्ड स्टैंजा के लास्ट लाइन में भी bridal laughter and bridal tear, यहाँ पे ब्राइडल वर्ड दो बार रिपीट हुए हैं, तो इसे हम रेपिटेशन कहते हैं। तो ये figures of speech थे इस पोएम के, ठीक है। मैंने अपनी को-, तरफ से कोशिश की है कि आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आए। Still if you have any doubts ask me in the comment section. Thank you so much for watching. Stay blessed, stay connected. Meet you in the next video with another poem.